Friends, welcome back to my channel. मैं हूं वंदना। तो आज मैं आपके लिए जो वीडियो लाई हूं उसमें आपको मैं ये दिखाऊंगी कि आप घर पर ही कैसे ड्राई क्लीन कर सकते हैं और बहुत ही सिंपल प्रोसेस है इसका कि अगर आपके पास इजी नहीं है या लिक्विड डिटर्जेंट नहीं है तब भी आपके पास जो भी जो सिल्क के कपड़े होते हैं, जैसे ये मैं सदरी दिखा रही हूँ, ये मेरे बेटे की है और कुर्ता पजामा है और ये सदरी है, तो इसमें ड्राई क्लीन लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ है कि ड्राई क्लीन ओनली। और जो ये साड़ी आप देख रहे हैं इसका जो बॉर्डर है, जब भी हम कोई साड़ी पहनते हैं तो जब हैवी बॉर्डर वाली कोई भी साड़ी पहनते हैं ना, तो बॉर्डर के पास जो फॉल वगैरह होती है या साड़ी जो ज़मीन में हल्की सी अगर हम हील पहनते हैं तो हील्स के साथ साड़ी थोड़ी लंबी पहनते हैं तो वो नीचे नीचे गंदी हो जाती है। तो उसके लिए मैं आज आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से वॉश कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक शैम्पू ले रही हूँ। शैम्पू तो हर घर में होता ही है, कंडीशनर भी सभी लोग यूज़ करते हैं, तो कोई भी माइल्ड सा शैम्पू ले लीजिए, कोई भी शैम्पू चलेगा, और कंडीशनर ले लीजिए। शैम्पू और कंडीशनर लेने के बाद आप उसको थोड़ा सा, जितना क्वांटिटी में आप कपड़े ले रहे हो तो उतने ही थोड़ा सा आप लीजिए, बहुत ज़्यादा शैम्पू नहीं डालना है। देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। और कंडीशनर इसमें मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ, जो कपड़े की चमक है वो मतलब हम बरकरार रहेगी। आप देखेंगे, मैं इसका वीडियो आपको बाद में दिखाऊंगी कि सूखने के बाद जो चमक है वो एज it is रहेगी। आप देख सकते हैं कि मेरे बेटे ने सदरी को कितना गंदा किया हुआ है। तो बस हमें इसको डिप करना है और हल्के हाथों से बस हल्का हल्का, मैं मतलब रब नहीं करना है, बिल्कुल हल्का हल्का इस तरह से मलना है और बहुत ज़्यादा रगड़ना वगड़ना कुछ भी नहीं है। बस आपने डाला और थोड़ी देर इसको डिप रहने दें और डिप रहने के बाद बस हल्का सा इसको हम खंगाल लेंगे और सिंपल से एक साफ़ पानी में डिप करके निकाल लेंगे। जहाँ जहाँ देखिए ज़्यादा गंदा है बस वहीं वहीं मैं कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा रगड़ नहीं रही हूँ, क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा रगड़ कर ये कपड़ा धोएंगे तो इसमें ना वो आ जाएगा, जैसे कि रोएँ आ जाएंगे, उसके बाद हम कितना भी आयरन करें वो नहीं जाता है। तो मैं अपना जो भी जो एम्ब्रॉयडरी वाले ब्लाउजेज़ हैं, साड़ियाँ हैं, हैवी बॉर्डर वाली साड़ियाँ हैं, सारी चीज़ें मैं घर पर ही ड्राई क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि कहीं भी आप जाते हैं अगर उसका बॉर्डर गंदा हो गया साड़ी का तो वो फिर नेक्स्ट टाइम पहनने में बहुत अजीब सा लगता है। तो आप इस तरह से केवल बॉर्डर के जगह पर आप इस तरह से वॉश कर सकते हैं। तो देखिए मैं इस साड़ी का बॉर्डर अपना वॉश कर रही हूँ और इसका जो बॉर्डर है इसमें ये जो इसका जो बॉर्डर है इसमें देखिए फॉल ये गंदी हो गई है और अगर ये जो बॉर्डर है वाली साड़ी है अगर मैं इसको मशीन में डालूँगी तो वो सही से वॉश नहीं हो पाती। और मशीन में डालने में साड़ियों में क्या होता है कि जो उसका धागा खिंच जाता है तो पूरी फॉल खुल जाती है। तो मैं इस तरह से इसको भी धो लूँगी कि जिससे इसकी चमक बिल्कुल भी ना जाए। और आप देख सकते हैं इसको मैं रगड़ बिल्कुल भी नहीं रही हूँ, आप बिल्कुल देखिए एज़ it is इसकी चमक आप देख सकते हो बॉर्डर की कि बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। अभी मैंने इसको साफ़ पानी में धो लिया है, देख सकते हो आप कितना मतलब रोए नहीं आए हैं। इस तरह से अगर आप कोई भी अपना कपड़ा वॉश करेंगे तो उसमें रोए नहीं आएंगे। बहुत ही डेलिकेट तरह से हमें वॉश करना होता है कुछ जो भी हमारे अच्छे कपड़े हैं। तो आप देख सकते हो कि जो सदरी है वो अच्छे से साफ़ हो चुकी है और कितनी मतलब अच्छे से साफ़ होकर के मैंने इसको सीधे ही हैंग कर दिया है, फोल्ड करके ऐसे फैलाया नहीं है। और ये जब सूख जाएगी उसके बाद मैं आपको इसका वीडियो दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो सदरी है वो हमारी सूख चुकी है और अब इसमें केवल आयरन करना बाकी रह गया है। और सदरी में देखिए चमक कितनी अच्छी आ गई है क्योंकि हमने इसमें कंडीशनर का यूज़ किया था। और सद, जो सदरी है वो एकदम ड्राई क्लीन का कोई भी खर्चा नहीं करना पड़ा, घर पर ही साफ़ हो गई। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा।